Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VSM Academy, the spirit of education. So last lecture में मैंने आपको देखा जाए तो permutation और क्या होता है, combination क्या होता है, then fundamental principle of counting क्या होती है, जो कि बहुत लोगों को कम समझता है और पूरा फर्स्ट एक्सरसाइज उसी के ऊपर बेसिस बेस्ड है, राइट। एंड साथ ही साथ factorial का मीनिंग क्या होता है, ठीक है। सो लास्ट टाइम हमने question number one and question number two finish कर दिया था। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। सो क्या लिखा है यहाँ पे बोलो, a signal is generated from two flag. Okay, तो आपको पता है सिग्नल आपने देखा होगा, ये मेरे पास एक सिग्नल है। ओके, अब ये सिग्नल को मुझे जनरेट करना है, कितने फ्लैग से, दो फ्लैग से, एक लोअर रहेगा और एक ऊपर अपर रहेगा। So lower part and upper part, मेरे यहाँ पे दो फ्लैग है, ठीक है। Putting one flag above the other, एक लोअर है, मान लीजिए इसको बोलते हैं लोअर फ्लैग, उसको बोलते हैं अपर, ठीक है, परफेक्ट, लिखने के लिए बता दिया। If four flags of different colors are available, so number of flags with different color, समझ के लो मैं क्या बोल रहा हूं, डिफरेंट कलर्स का मतलब ये होता है कि चारों कलर डिफरेंट, सॉरी चारों फ्लैग डिफरेंट कलर के हैं, ऑफ डिफरेंट कलर्स। बोलो कितना दिया मुझे यहाँ पे, four. How many ways, how many different signals can be generate. अब मुझे यहाँ पे सिग्नल जनरेट करना है, समझने की बात है। देखो यहाँ पे अपर है और लोअर है, राइट। चलो हम लोग बना देते हैं बच्चों। सो, ये हमारा अपर बनाता हूं यहाँ पे, समझाने के लिए फिर से एक बार लिखता हूं मैं। ये अपर हो गया और नीचे वाला बोलो पार्ट क्या हो गया, लोअर, ठीक है। अब मुझे फॉर एग्जांपल, चलो हम स्टार्ट करते हैं फ्लैग को अरेंज करना। तो पहले मैं लोअर की बात करता हूं, किसकी बात करता हूं, लोअर पार्ट। सो जो मैं लोअर फ्लैग होगा, मतलब लोअर पार्ट में जब मैं फ्लैग को लगाऊंगा तो मेरे पास कितने फ्लैग अवेलेबल है, चार फ्लैग। मान लो फ्लैग है, मान चलो एग्जाम्पल मेरे पास जो फ्लैग्स है, मान लो एग्जाम्पल F1 है, F2 है, F3 है, उनके कलर कुछ भी हो सकते हैं, मैं उनको नाम दे रहा हूं F1, F2, F3, F4 से, ठीक है। चार फ्लैग हैं। अब वो फ्लैग को, ठीक है, मुझे लगाना है लोअर पार्ट में। तो लोअर पार्ट में लगाने के लिए मैं F1 भी यूज कर सकता हूं, मैं F2 भी यूज कर सकता हूं, F3 भी लगा सकता हूं, F4 भी। मतलब लोअर में मैं F1, F2, F3, F4 कोई भी लगा सकता हूं। समझो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, क्योंकि मेरे पास चारों के चारों फ्लैग ऐसे पड़े हुए। लो भाई आपके पास पड़ा हुआ है, पहला यूज करो, दूसरा यूज करो, तीसरा, चौथा, आपके ऊपर कौन सा भी यूज कर सकते हो। लेकिन एक टाइम देखो, यूज तो हम चारों कर सकते हैं, बट एक टाइम पे एक ही यूज करेंगे। सो चलो, तो लोअर फ्लैग में फ्लैग को इंसर्ट करने के लिए मेरे पास कितने वेज हो गए, यस मेरे पास फोर वेज हो गए, क्योंकि मैं F1 भी लिख सकता हूं, F2 भी लिख सकता हूं, F3 भी लगा सकता हूं, F4 भी लगा सकता हूं। एक टाइम पे एक ही लगाऊंगा, बट चांसेस कितने हैं, नंबर ऑफ वेज कितने हैं। ज्यादा ना मैंने, अगर मुझे यहां से जाना है स्टेशन की तरफ तो मैं बाई वॉक भी जा सकता हूं, बस से भी जा सकता हूं, कार से भी जा सकता हूं। मेरे पास तीन तरीके हैं, बाइक को छोड़ बाद में, मेरे पास तीन तरीके हैं, तो तीनों में से मैं कोई एक ही सिलेक्ट करूंगा ना एक टाइम पे जाने के लिए। एक साथ तीनों से तो नहीं जा सकता कि मैं एक साथ वॉक भी चलूं, बाइक पे भी बैठ जाऊं, बस पे भी बैठ जाऊं, कार में बैठ जाऊं, ऐसा पॉसिबल है क्या? नो। सिमिलरली अगर मेरे पास यहाँ पे चार कलर है तो चार में से कोई एक ही यूज करूंगा एक टाइम पे, बट चांसेस हैं चारों यूज करने के लिए, मतलब लोअर में मैं चार कलर यूज कर सकता हूँ, चार फ्लैग लगाकर, ठीक है। तो चार लगा दिए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे लोअर, राइट ना, lower part of signal can be arranged in कितने वेज से, फोर वेज से, है कि नहीं? क्योंकि लोअर को आप चार तरीके से कर सकते हो। अब अपर पार्ट लगाना है तो आप क्या लिखोगे, देखो जैसे मैं लिख रहा हूँ ना, देखो अपने लैंग्वेज में जैसे समझता आप लिखो, लेकिन लिखना जरूरी है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन तक मैं लिख के सिखाऊंगा, उसके बाद डायरेक्टली आंसर दूंगा, क्योंकि आपको समझना इंपॉर्टेंट, लिखना तो बहुत ईजी हो जाएगा। Lower part of signal can be arranged in, अब ध्यान देना, मेरे पास F1, F2, F3, F4 चार फ्लैग थे। चार फ्लैग में से कोई एक फ्लैग मैंने मतलब लोअर पार्ट में लगा दिया किसी एक को, क्योंकि एक टाइम पे एक ही लगाऊंगा। F1 भी लगा सकता हूं, F2 भी लगा सकता हूं, F3 भी लगा सकता हूं, F4 भी लगा सकता हूं, तो एक टाइम पे एक ही लगाया। मान लो मैंने F1 लगा दिया, मैंने क्या लगा दिया, F1। अगर मैंने लोअर पार्ट में F1 लगाया सो तो क्या मैं उस F1 को अपर पार्ट में लगा सकता हूं क्या? सोचो, अगर मैंने, मेरे पास एक ही फ्लैग है F1, उसको मैंने लोअर पार्ट में लगा दिया, चल भाई लग गया तू। अब उसी F1 को मैं आ, बोलते हैं ना अपर पार्ट में लगा सकता हूं क्या? नहीं, क्योंकि आपने लोअर पार्ट में लगा दिया है, उसको पेस्ट कर दिया। ऐसा नहीं है कि F1 मेरे पास दो F1 है, मैं ऐसा बोला क्या कि दो, मान लो रेड कलर है, मान लो रेड कलर के दो फ्लैग है, ऐसा है क्या? नहीं है। अगर ऐसा होता तो हम कर सकते थे, एक को नीचे लगा दे, एक को ऊपर लगा दे, दोनों रेड पॉसिबल है। लेकिन यहाँ पे जो भी कलर है वो यूनिक है, डिफरेंट है। अगर मान लो एक रेड है, दूसरा ग्रीन है, तीसरा येलो है, चौथा मान लो ब्लैक कलर है, ऐसे चार ही कलर है। मतलब एक को अगर आपने एक फ्लैग को कहीं एक जगह पे लगा दिया, उसको आप दूसरी जगह पे लगा नहीं सकते। तो उस दिमाग को ध्यान में रखते हुए, उस कंडीशन को ध्यान में रखते हुए कि अगर मैंने F1 को लगाया तो अपर पार्ट को फिल करने के लिए मेरे पास F1 available नहीं है, तो क्या अवेलेबल है? जी हाँ, F2, F3 and F4। समझ गए? इन तीनों में से कोई एक अवेलेबल है, सो उस तीनों को मैं ऊपर लगा दूंगा, है कि नहीं? तो कोई भी है, अगर मान लो अगर आपने लोअर पार्ट में F2 लिखा रहेगा तो अपर पार्ट के लिए F1, F3, F4 available होगा। अगर आपने लोअर पार्ट में F3 लिखा होगा तो अपर पार्ट में F1, F2, F4 available होगा। अगर आपने लोअर पार्ट में F4 लगा दिया तो अपर पार्ट में F1, F2, F3 लगाना पड़ेगा। समझ गए? मतलब कोई भी कंडीशन हो, अगर आपने एक फ्लैग लोअर पार्ट में लगा दिया तो अपर पार्ट के लिए हमारे पास तीन ही फ्लैग बचेंगे। मतलब मैं कितने तरीके से इसे पुट कर सकता हूं? थ्री वेज से। So lower part of the signal can be arranged in three ways. तो मुझे सिग्नल बनाना था, क्या बनाना था बोलो? सिग्नल। सिग्नल को दो पार्ट में डिवाइड किया, अपर लोअर। मैंने बताया था फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। अगर आप एक ही क्वेश्चन को, मतलब एक ही इवेंट को अलग अलग तरीकों से करते हो, आइदर दिस वन और दिस वन, तो आप क्या यूज करोगे? यस, एडिशन थ्योरम। लेकिन अगर आप एक इवेंट को दो तीन पार्ट में डिवाइड करते हो, जैसे सिग्नल इज अ इवेंट, मुझे यहाँ पे सिग्नल बोला ना, how many different signals can be generated. Signal मेरा एक इवेंट है, बराबर। अभी सिग्नल मेरा इवेंट है, तो इस सिग्नल को बनाने के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं? तो लोअर पार्ट को बनाने के लिए फोर पॉसिबिलिटीज, अपर को बनाने के लिए थ्री पॉसिबिलिटीज। मतलब देखिए मैंने इसको डिवाइड कर दो पार्ट में, first is lower and the second one is upper. तो यहाँ पे जब आप इवेंट को, पूरा इवेंट आपको चाहिए लेकिन उस इवेंट को डायरेक्टली नहीं कर सकते, उसको आप पार्ट्स में डिवाइड करो, फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट। तो हमेशा यहाँ पे कौन सा थ्योरम यूज होता है? यस, मल्टीप्लिकेशन थ्योरम, और जहाँ पे हम नंबर को मल्टीप्लाई कर देते हैं। सो लास्ट में लिख लेंगे therefore total number of ways, right, that different signals can be generated is 4 into 3, that is equal to 4 threes are 12 ways. जैसे अगर मैंने F1 लिया लोअर में तो अपर में क्या आएगा? F2, F3, F4, बराबर तीन हो गए। चलो अगर मैं लोअर में F2 लेता हूं तो अपर में क्या आएगा? F1, F3, F4, क्योंकि F2 थ्री वेज यहां पे हो गए। अगर लोअर में F3 लेता हूं तो अपर में क्या आएगा? F1, F2, F4, again three ways. अगर मैं लोअर में F4 लेता हूं तो F1, F2, F3, again three ways. तो 3 plus 3 plus 3 plus 3 that is equal to 12 ways तो हुए ना। तो आप जैसे मन चाहे वैसे समझो यार, बट आपको हर जगह जहां पे बड़े बड़े नंबर आएंगे तो वहां पे इस तरीके से आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन छोटे क्वेश्चन को आप समझ सकते हो कि हाँ बड़े क्वेश्चन भी ऐसे ही रहने वाले हैं। ठीक है, तो इसका आंसर बोलो क्या मिल गया? 12 वेज, कंफर्म। चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सो अगला क्वेश्चन ये रहा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का solution. How many, how many two letter word can be formed using letters from the word space? अच्छा स्पेस है, अब यहां पे आप कोई भी लेटर यूज नहीं कर सकते। ये जो स्पेस है ना, स्पेस में कितने लेटर्स हैं लिख देता हूं मैं, number of letters is equal to कितना है, वन टू थ्री फोर फाइव, और पांचों यूनिक है, ध्यान देना, यूनिक मतलब कोई रिपीट नहीं हो रहा है। हाउ मेनी टू लेटर्स, अब मुझे बनाना है टू लेटर्स का एक वर्ड। मीनिंग हो सकता है, मीनिंग नहीं हो सकता, उससे फर्क नहीं पड़ता। कई लोग सोचते हैं कि सर यहाँ पे मीनिंग नहीं आ रहा है तो क्या उसको बनाए कि नहीं बनाए। नो, विथ और विदाउट मीनिंग, इसका मतलब चलेगा भी नहीं चलेगा, मीनिंग है तो भी चलेगा, नहीं रहेगा तो भी चलेगा, उससे फर्क नहीं पड़ता, खाली हमें वर्ड बना के बताना है। So how many two letter words can be formed using the letters, तो आपको लेटर्स यूज करना है क्योंकि वर्ड बनाने के लिए क्या चाहिए, लेटर्स। लेकिन कोई भी लेटर यूज नहीं करना है कि sir A B C D X Y Z use कर ले क्या, अरे नहीं यार, यहां पे क्या बोला है, फ्रॉम द वर्ड स्पेस। तो स्पेस में कौन सा यहाँ पे वर्ड मेरे पास जो स्पेस वर्ड है वहां पे कौन कौन से लेटर है, एस है, पी है, ए है, सी है, ई है, तो S P A C E, तो यहाँ पे चार पांच ही लेटर है। सो अगर पांच लेटर है मतलब मैं इन्हीं पांच लेटर का यूज करके अपना वर्ड बनाने की कोशिश करूंगा। लेकिन आगे कुछ कंडीशन दे दिया। कंडीशन क्या दे दिया? When repetition of the letters is allowed. Second condition, when repetition of the letter is not allowed. चलो इसमें हम लोग कैसे करेंगे ध्यान देना। पहला क्वेश्चन लिखता हूं कि R E P E T I T I O N, जिसे बोलते हैं रिपीटेशन ऑफ लेटर्स। देखो मैं आपको बोलता हूं ये मेरा बहुत फेवरेट चैप्टर है, बहुत मजा आता है समझाने में। प्लीज वीडियो को एंड तक देखो, गारंटी देता हूं कि हर क्वेश्चन ना आप एकदम जी जाओगे, मतलब उसको ऐसा फील करोगे कि यार सर ने कुछ तो एक्सप्लेन कर दिया, समझे। So repetition of letters is allowed. और सेकंड क्या लिखते हैं, मैं सेकंड यहां पे लिख देता हूं नीचे कि R E P E repetition of letters is not allowed. तो पहले वाले में मतलब जब कभी भी देखो पहले वाले में क्या कंडीशन दिया है कि जब पहला कंडीशन क्या है कि repetition of letter is allowed, मतलब जब दो वर्ड का आप बना, दो लेटर का वर्ड बनाओगे ना तो ऐसा हो सकता है कि दोनों लेटर सेम हो जाए। मतलब जैसे स्पेस है, स्पेस में ऐसा आ गया ना तो पहले वाले पे भी एस लिख सकते हो, सेकंड वाले पे भी एस लिख सकते हो, तो वहां पे रिपीटेशन अलाउड है। लेकिन सेकंड वाले में क्या बोला है कि रिपीटेशन इज नॉट अलाउड. इसका मतलब अगर आपने पहले वाले लेटर के प्लेस पे अगर आपने एस लिख दिया तो सेकंड वाले पे आप एस नहीं लिख सकते। कंफर्म, इसको बोलते हैं रिपीटेशन इज नॉट अलाउड. समझने की बात करते हैं। यहाँ पे मेरे पास दो लेटर हैं, ठीक है, एक है एल वन और एक है L two, letter one letter two, क्योंकि हमें दो वर्ड का बनाना, सॉरी दो लेटर का बनाना है वर्ड, तो उस वर्ड के अंदर दो लेटर होने चाहिए, एल वन और एल टू। अब हम बात करते हैं एल वन एल टू के बारे में वन बाय वन। सो अगर हम बात करेंगे लेटर्स के बारे में, कितने लेटर्स हैं यहाँ पे? Five letters, okay. अब अगर मुझे एल वन को अरेंज करना है, एल वन की वैल्यू यहां पे कुछ लिखनी है, तो S P A C E मतलब पांचों लेटर में से देखो सब लोग, एस भी अवेलेबल है, पी भी अवेलेबल है, ए भी अवेलेबल है, सी भी अवेलेबल है और ई भी अवेलेबल है, मतलब स्पेस का सारा लेटर अवेलेबल है। मतलब मैं एल वन को पांच तरीके से लिख सकता हूं, right. So first letter can be arranged in five ways, okay, therefore second letter can be arranged in, वो मैं लिखूंगा, ठीक है, नंबर ऑफ वेज देखते हैं क्या है, समझ लो यहाँ पे। सो, अब मुझे L2 लिखना है, तो मैंने क्या किया, L1 के प्लेस पे S P A C E इन पांचों में से कोई एक लिख दिया। अब मुझे L2 के प्लेस पे कुछ ना कुछ तो लिखना है। अब क्या क्या पॉसिबिलिटी है वो देखते हैं। सो, कंडीशन ये कि रिपीटेशन इज अलाउड, मतलब जो लेटर आपने L1 के प्लेस पे यूज कर लिया है उसको आप L2 के प्लेस पे यूज कर सकते हो। मान लो S P A C E में आपने S यूज कर लिया, तो आपके पास क्या बचा हुआ है? पी ए सी ई, ये फोर लेटर्स। लेकिन स्टूडेंट्स यहां पे क्या बोला है, इन फोर लेटर के साथ में वो एस भी अवेलेबल है, क्योंकि जो एस आपने एल वन के प्लेस पे यूज किया है उसको आप एल टू के प्लेस पे भी यूज कर सकते हो। मतलब एस के अलावा जो चार लेटर है वो तो अवेलेबल है ही, बट रिपीटेशन इज अलाउड की वजह से ये एस भी अवेलेबल हो गया। इसका मतलब आप कोई भी लेटर एल वन के प्लेस पे यूज करोगे तो चार लेटर बचेंगे, लेकिन एल टू के प्लेस पे यूज करने के लिए वो लेटर भी यूज कर सकते हो। मतलब एवरी टाइम पांच लेटर हैं। अगर आपने पी यूज किया, again S P A E C E हम एल टू में यूज कर सकते हैं, या आपने ई यूज कर लिया तो एल टू में भी हम ई को यूज कर सकते हैं। तो टोटल एल टू को लिखने के लिए भी बोलो कितने वेज हैं, फाइव वेज। तो बोलो कितने हो गए, five ways. So first letter can be arranged in five ways, second letter can also be arranged in five ways, क्योंकि repetition is allowed. So therefore total ways, तो यहाँ पे दो एक वर्ड का दो सॉरी दो लेटर का एक वर्ड बन रहा है, जिसको बनाने के लिए मुझे उसको दो पार्ट में डिवाइड करना, लेटर वन लेटर टू में। तो डिवाइड किया मतलब मल्टीप्लीकेशन, मतलब एल वन भी लेंगे एंड एल टू भी लेंगे, तो यहाँ पे एंड आ रहा है, एल वन भी लेंगे एंड, क्योंकि अगर आपने एल वन लिया तो आपने अभी तक तो फर्स्ट लेटर को अरेंज किया, सेकंड लेटर दिया यहाँ पे, यस। सो अगर आपने एल वन भी लिया एंड एल टू भी लिया तो यहाँ पे एंड आ गया। तो याद रखना जहां कहीं भी एंड आएगा कौन सा थियरम, मल्टीप्लीकेशन प्रिंसिपल। और जहां पे और आएगा समथिंग और समथिंग और, तो हम उसे क्या बोलेंगे, एडिशन प्रिंसिपल। तो यहाँ पे एंड है क्योंकि एल वन को भी लेना है एल टू को भी लेना है। सो बोलो क्या हो जाएगा यहाँ पे, फाइव इंटू फाइव, मतलब ऐसे ट्वेंटी फाइव वेज या ट्वेंटी फाइव लेटर्स बनेंगे। Confirm, very good. सेकेंड आता है repetition of the letter is not allowed. Same हमने ले लिया एल वन, हमने ले लिया L two. So L one can be written as, या कैन बी अरेंज्ड, जो भी लिखो, कैन बी रिटन एज और can be written in five ways, क्योंकि अरे एल वन लिखना है ना, सो एल वन को लिखने के लिए पूरे के पूरे पांच लेटर अवेलेबल हैं, एस भी अवेलेबल है, पी भी अवेलेबल है, ए भी अवेलेबल है, सी भी अवेलेबल है, ई भी अवेलेबल है, तो पांचों लेटर अवेलेबल है, मतलब yes five letters, okay five ways. So अगर मुझे लिखना है L two, so L two can be written in कितने वेज, फोर वेज। <laughs> बोलो सर कैसे आ गया, आ गया बस और क्या। Therefore total ways that is equal to multiplication ना five into four that is twenty ways. अब देखो हुआ क्या, फोर कैसे आया। सो, यहां पे कंडीशन ये है कि repetition of the letter is not allowed, मतलब अगर आपने फर्स्ट लेटर के प्लेस पे एस यूज कर दिया, एग्जांपल, क्योंकि हम लोग एस भी यूज कर सकते हैं, पी भी यूज कर सकते हैं फर्स्ट लेटर पे, ए सी ई, इन पांचों में से आप कोई भी यूज करो फर्क नहीं पड़ता, बट एक तो यूज करना ही है। मान लो आपने अगर एस यूज कर लिया बराबर, तो सेकंड लेटर के लिए क्या क्या अवेलेबल है, पी ए सी ई, तो क्या आप इस एस को एल टू के प्लेस पे यूज कर सकते हो? तो मेरा आंसर होगा नो। क्यों नो? क्योंकि उसका रीजन है repetition of the letter is not allowed, मतलब जो लेटर आपने एक बार यूज कर दिया उसको आप रिपीट नहीं कर सकते।
That means for L two we are having four letters, मतलब पी ए सी अगर आपने एस यूज किया है एल वन के प्लेस पे, तो अगर आपने एल वन के प्लेस पे पी यूज किया तो एल टू के लिए बोलो क्या आएगा, एस ए सी ई। अगर आपने एल वन के प्लेस पे ए यूज किया तो एल टू के प्लेस पे कौन कौन से चार लेटर अवेलेबल है, एस पी सी ई। अगर आपने एल वन के प्लेस पे सी यूज किया तो एल टू के लिए क्या क्या अवेलेबल है, एस पी ए ई। ऐसे ई यूज किया तो एस पी ए सी। समझ गए? तो एवरी टाइम आप एल वन के प्लेस पे कितने भी लेटर यूज करोगे, कितने मैक्सिमम फाइव वेज, और तो हमारे पास हमेशा एल टू के प्लस के बचेगा फोर वेज। फिर दोनों को मल्टीप्लाई करोगे फाइव फोर जार ट्वेंटी वेज। सो इतना होने के बाद चलो मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अरे वाह, देखो ये सारे क्वेश्चन कैसे हैं ना, मैं आपको सही बोलूं कि इन सारे क्वेश्चंस में जो भी आपको फ्रेम करने के लिए देगा हमेशा आपको समझना पड़ेगा, लॉजिकली सोचना पड़ेगा। तो जो मैं सिखा रहा हूँ उस पर सीखो, क्योंकि अगर आप सोचोगे सर ने सॉल्व कर दिया और फटाक से इसको लिख लेना, इम्पॉसिबल, नहीं सीख पाओगे। जैसे जैसे मैं सिखा रहा हूँ वैसे वैसे सीखो, उसी तरीके से सोचो, क्योंकि इस चैप्टर की खासियत यही है कि जितना ज़्यादा आप सोचोगे, जितना ज़्यादा आप इसके बारे में मतलब बोल सकते हैं लॉजिकली सोच पाओगे, उतना आपके लिए बेस्ट होगा। चलो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं उस हिसाब से। How many three digits numbers can be formed from the digits zero one three five six. तो यहाँ पे डिजिट्स दिए गए मुझे, डिजिट्स आर कितने बोलो, जीरो है, वन है, थ्री है, फाइव है एंड सिक्स है। मतलब जो आपको बनाना है, देखो यहाँ पे कितने डिजिट का नंबर बना, थ्री डिजिट का, मतलब कोई भी नंबर बनाओगे वो क्या होना चाहिए, थ्री डिजिट का। ओके, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीन तीन डिजिट का नंबर होना चाहिए। लेकिन जो भी नंबर बनाओगे उस नंबर में आप कुछ भी नहीं लिख सकते। क्या लिख सकते हो, जीरो वन थ्री फाइव सिक्स। तो नंबर क्या है, बस ध्यान देना है। तो जीरो है, वन है, थ्री है, फाइव सिक्स सिक्स है, मतलब टोटल नंबर कितने अपने पास, फाइव वैल्यूज हैं। जीरो वन टू थ्री नहीं, zero one three five six, five values है। मतलब इन्हीं पांच नंबर का यूज करके मुझे कोई भी थ्री डिजिट का नंबर बनाना है। अब कंडीशन क्या दिया है, repetition of the digits are allowed, first condition, repetition are allowed. और सेकंड ये भी कर लेता हूं क्योंकि अब मैं लिख, लिखूंगा नहीं, बस समझा दूंगा। Repetitions are not allowed. So repetition is allowed, sorry repetition allowed and repetition not allowed, इसको समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। सो जीरो वन थ्री फाइव सिक्स हमें थ्री डिजिट का नंबर क्रिएट करना है। तो पहले उसको मैं इस तरीके से एक बॉक्स बना देता हूँ एंड उसके अंदर मैं तीन डिजिट लिखता हूँ, first second and third. Perfect. यहाँ पे बोलो क्या हो जाएगा, तीन। एक एक करके करेंगे, पहले हम लोग फर्स्ट करते हैं, ठीक है। चलो, सो, यहाँ पे मेरे पास डी वन है, देन डी टू है, देन डिजिट डी थ्री है, बराबर। सिमिलरली यहाँ पे भी डी वन है, डी टू है और डी थ्री है। अगर आप बहुत ध्यान से समझोगे तो ये बोलो क्या था, आपका यूनिट का प्लेस है, ये आपका टेन का प्लेस है, ये आपका हंड्रेड का प्लेस है। याद है ना math, sorry counting of numbers में ऐसे होता है। So units, tens and hundred place. आप ध्यान से सुनो, मुझे D1, D2, D3 में कोई भी नंबर पुट करना है, बट वो नंबर जो भी पुट करूंगा हमेशा कहां से लूंगा मैं, आइदर 0 और 1 और 3 और 5 और 6। तो यहां पे ना हम लोग सबसे पहले D3, क्योंकि यहाँ पे ज्यादा कंडीशन नहीं है, सिर्फ कंडीशन यही है कि रिपीटेशन आर अलाउड और नॉट अलाउड के बारे में। सो, अब सबको पता है कि रिपीटेशन आर अलाउड मतलब जो नंबर आपने एक जगह पे यूज कर दिया उसको आप हर जगह पे यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। But repetition are not allowed में बोलो क्या हो जाएगा, अगर आपने जो नंबर एक प्लेस पे यूज कर लिया तो उसको आप दूसरे प्लेस पे यूज नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन में D3 को सेलेक्ट करने का रीजन क्या है, तो सुनो यहाँ पे, यहाँ पे एक नंबर दिया है जिसका वैल्यू है 0, परफेक्ट। यहाँ पे नंबर दिया है, बोलो उसकी वैल्यू क्या है, 0। आप सभी को पता होना चाहिए कि अगर मैं 100 के प्लेस पे 0 लिख, जैसे एग्जांपल ले रहा हूं 0 1 2, मैंने 100 के प्लेस पे क्या लिख दिया 0, तो मैं 0 1 2 लिख दिया, तो आप बोलोगे सर ये 3 डिजिट का नंबर है क्या? मैं बोलूंगा no, it is not a 3 digit number. Why? क्योंकि 0 1 2 मतलब क्या होता है 12, जो कि क्या हो गया 2 डिजिट का नंबर। मतलब ये होता है कि 3 डिजिट के नंबर में 100 के प्लेस पे 0 नहीं हो सकता। मतलब जब कभी भी आप नंबर पुट करोगे मेक श्योर दैट कि 100 के प्लेस पे 0 नहीं आना चाहिए। D2 D1 में आ सकता है, मतलब यूनिट के प्लेस पे 10 के प्लेस पे आ सकता है, बट D3 के प्लेस पे आना नहीं चाहिए। मतलब ये होता है कि अगर मुझे D3 लिखना है सो मैं 1 3 5 6 1 यूज कर सकता हूं, 3 यूज कर सकता हूं, 5 लिख सकता हूं D3 के प्लेस पे, या 6 लिख सकता हूं, बट 0 लिख सकता हूं क्या? नहीं। तो मैं कितने नंबर्स यहां पे यूज कर सकता हूं टोटल? 4 नंबर्स। तो इस D3 को लिखने के लिए कितने वेज है? 4 वेज, क्योंकि 4 नंबर अवेलेबल है, मतलब 4 नंबर अवेलेबल है। परफेक्ट, यस। अब आगे चलते हैं D2 के पास। सोचा ये यहाँ पे कि मैंने जो रिपीटेशन अलाउड है, मतलब यहाँ पे नंबर रिपीट हो सकता है, मतलब जो नंबर आपने D3 के प्लेस पे लिखा 1 3 5 6, इसमें से कोई एक नंबर लिखा होगा, है कि नहीं? इसमें से आपने कोई एक नंबर लिखा होगा, तो ये नंबर D2 के लिए भी अवेलेबल है, ये नंबर D2 में भी आप यूज कर सकते हो क्योंकि रिपीटेशन इज अलाउड। तो जो आपने D3 के प्लेस पे लिख दिया वो आप D2 के प्लेस पे लिख सकते हो, लेकिन 0 D 3 3 के प्लेस पे मत लिखना, क्योंकि D3 के प्लेस पे 0 लिख दिया तो वो बन जाएगा 2 डिजिट का नंबर, बराबर। तो हमने D3 के प्लेस पे कौन कौन से नंबर यूज किए थे? 1 3 5 6, जो कि हम D2 के प्लेस पे लिख सकते हैं, बराबर। सिमिलरली एक चीज और, अब आप D2 के प्लेस पे 0 भी तो लिख सकते हो, क्योंकि D2 के प्लेस पे जैसे एग्जांपल 1 0 2, तो बीच में 0 लिखो या लास्ट में 0 लिखो, उससे आपका जो नंबर ऑफ डिजिट्स है वो 2 में कन्वर्ट हो रहा है क्या? नहीं। इसका मतलब यूनिट के प्लेस पे और 10 के प्लेस पे आप 0 लिख सकते हो, लेकिन 100 के प्लेस पे 0 नहीं लिख सकते, क्योंकि 100 के प्लेस पे 0 लिख दिया मतलब वो क्या बन जाएगा, 2 डिजिट का नंबर। सो फॉर D2 मैं 1 भी लिख सकता हूं, 3 भी लिख सकता हूं, 5 भी लिख सकता हूं, 6 भी और 0 भी। तो यहाँ पे कितने वेज हो गए? 5 वेज। सिमिलरली फॉर D1, जो आपने D2 के प्लेस पे यूज किया वो आप D1 के प्लेस पे यूज कर सकते हो, क्योंकि repetition is allowed. So 1 3 5 6 0, perfect, very good. Again 5 ways. So यहाँ पे टोटल वेज आप कैसे लिखो, यहाँ पे देखो अगर इसके दो टोटल वेज के पहले आप क्या लिखोगे, D three can be arranged in four ways, D two can be arranged in right ना five ways, D one can be arranged in five ways. Therefore total number of ways क्या हो जाएगा, four into five into five. So five five twenty five, twenty five four जा हंड्रेड। सो मेरे पास यहां पे कितने वेज हो गए? जी हाँ, हंड्रेड वेज। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब आता है यहां पे रिपीटेशन आर नॉट अलाउड, मतलब यहाँ पे कंडीशन भी है, प्लस यहाँ पे जीरो के बारे में भी ध्यान देना है। पहली बात तो डी थ्री के लिए आप बेफिक्र हो जाओ, क्या जीरो यूज नहीं करना है, तो फॉर डी थ्री वन है, थ्री है, फाइव है, सिक्स है, बराबर। इसका मतलब कितने वेज होंगे, फोर वेज, क्योंकि मैं यहाँ पे जीरो यूज नहीं कर सकता। लेकिन डी टू और डी वन के प्लेस पे मैं जीरो यूज कर सकता हूं, ये बात आप याद रखना, ठीक है। चलो अब ध्यान दो सब लोग, यहाँ पे ध्यान से समझने की बात है, यहाँ पे क्या करना है हमें। सो डी थ्री के प्लेस पे मैंने वन थ्री फाइव सिक्स यूज किया, जीरो यूज नहीं किया, मतलब डी थ्री को मैं अरेंज कर सकता हूं कितने वे से, फोर वे से। लेकिन जैसे ही डी टू के पास जाऊंगा, ध्यान से सुनना, इन चारों नंबर में से हमने कोई एक नंबर डी थ्री पे यूज किया, मान लो हमने यूज कर लिया फाइव, ऐसा मैं मान, क्योंकि मैं वन भी यूज कर सकता हूँ, थ्री भी यूज कर सकता हूँ, फाइव भी यूज कर सकता हूँ, सिक्स भी, मतलब यूज तो हम सारे करेंगे एक एक करके, लेकिन एक टाइम पे हम एक ही यूज करेंगे। तो मान लो मैं फाइव, मैंने फाइव यूज किया, तो जैसे ही मैंने फाइव यूज किया डी थ्री के प्लेस पे, अब इस फाइव को ना मैं डी टू के प्लेस पे लिख सकता हूं, ना मैं डी वन के प्लेस पे, क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं है। अगर रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो स्टूडेंट्स क्या करोगे, जो नंबर आपने डी थ्री के प्लेस पे लिख दिया उसको आप डी टू के प्लेस पे नहीं लिख सकते। मतलब डी टू के लिए कौन कौन से नंबर यहां पे अवेलेबल हैं, वन, थ्री एंड सिक्स। अगर आपने फाइव यूज किया है तो, अगर आपने थ्री यूज किया होता तो वन फाइव सिक्स, राइट। अगर आपने सिक्स यूज किया हो तो वन थ्री फाइव। सो मान लो मैंने फाइव यूज कर लिया तो यहां पे क्या अवेलेबल होगा, वन थ्री सिक्स, तो तीन नंबर यहां पे अवेलेबल है। लेकिन स्टूडेंट्स अब हम लोग डी टू के प्लेस पे जीरो लिख सकते हैं, क्योंकि चलेगा डी टू के प्लेस पे जीरो चलेगा। मतलब डी टू को लिखने के लिए क्या होगा यहाँ पे, फोर वेज, समझे सब लोग? क्योंकि डी थ्री में जीरो नहीं लिख सकते थे तो हमने चार वे से कर दिया उसको, जो रिमेनिंग स्टूडेंट नंबर्स थे। लेकिन जब मैं डी टू के प्लेस पे आ रहा हूँ तो मैं क्या देख रहा हूँ डी टू के प्लेस पे कि डी टू आपका सेम नहीं होना चाहिए डी थ्री या डी वन से, मतलब रिपीटेशन अलाउड नहीं है। तो जितने नंबर्स आपने डी वन के, मतलब कोई भी एक नंबर आपने जो डी थ्री के प्लेस पे यूज किया हुआ है उसको आप डी टू के प्लेस पे यूज नहीं कर सकते। मान लो अगर आपने फाइव यूज किया तो फाइव यूज नहीं कर सकते, मतलब क्या नंबर बचा, वन थ्री एंड सिक्स। हाँ, जीरो भी अकेला बैठा हुआ है क्योंकि हम लोग डी थ्री के प्लेस पे जीरो यूज नहीं कर सकते, बट डी टू और डी वन के प्लेस पे यूज कर सकते हैं, क्योंकि डी टू या डी वन के प्लेस पे जीरो यूज करने से वो तीन डिजिट का नंबर ही बना रहेगा, वो टू डिजिट नहीं होने वाला है। बट आपको पता है कि जब मैं डी थ्री के प्लेस पे जीरो लिख दूंगा तो टू डिजिट का नंबर बन सकता है, बनेगा ही, डेफिनेटली बनेगा। सो डी टू के लिए यहाँ पे क्या होगा, जो वहां के चार नंबर में से एक नंबर यूज किया तो उस एक नंबर में से हमें तीन नंबर बचेंगे और तीन नंबर लिख दिए, तीन में से कोई एक यूज कर सकते हैं और जीरो भी अवेलेबल है। मतलब डी टू को लिखने के लिए चार नंबर अवेलेबल होंगे, चारों नंबर कोई भी हो सकते हैं बट हमेशा यूनिक होंगे, क्योंकि जो नंबर आपने डी थ्री के प्लेस पे यूज कर दिया और डी टू के प्लेस पे आने वाला नहीं है। तो again these are four ways.
नाउ अब इन चारों में से कोई एक नंबर आप यूज कर लोगे डी टू के प्लेस पे, तो डी वन के प्लेस पे जैसे ही जाएगा वहां पे कितना हो जाएगा, थ्री वेज। क्योंकि मान लो आपने जीरो वन थ्री सिक्स में आपने वन यूज कर लिया, तो अब आपके पास कौन कौन से नंबर अवेलेबल हैं, जीरो थ्री एंड सिक्स, तो कितने वेज हो गए, थ्री वेज। अगर आपने सिक्स यूज किया डी टू के प्लेस पे तो जीरो वन थ्री, मतलब कोई भी एक नंबर सेलेक्ट करो, डी वन के पास जाते जाते तीन नंबर ही बचेंगे। ओके, सो कहने का मतलब यहाँ पे जो मेरा total ways that is what, four into four into three, that four four sixteen, sixteen three forty eight ways. मैं टेप में बीच में आ गया क्या, आ, देख लो सब लोग, थोड़ा सा नीचे लिख रहा हूँ यहाँ पे forty eight ways. Perfect students, very nice. So इस तरीके से हम इस क्वेश्चन नंबर फाइव को करते हैं, ठीक है। सो, हम आज के लिए इतने ही करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे कुछ और क्वेश्चन के साथ, क्योंकि ऑलरेडी हमने 25-26 मिनट्स कंप्लीट कर दिया और मैं नहीं चाहता कि ज़्यादा कवर करूं, बट हाँ ये सारे क्वेश्चन को आपको बहुत अच्छे से समझना है, क्योंकि जब आप ये सारे क्वेश्चन अच्छे समझ में आ जाओगे तो आपको Permutation Combination का जो कॉन्सेप्ट होगा वो और आसान लगने वाला है, क्योंकि ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग Permutation Combination में यूज करेंगे। एक प्रोबेबिलिटी का चैप्टर उसमें यूज करेंगे, ट्वेल्थ में जाओगे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन है, वहां पे भी सारी चीजें यूज होने वाली हैं। सो, मेरे कहने का तात्पर्य यहाँ पे यह होता है कि कोई भी चैप्टर आपका ऐसा नहीं है कि आ, बोल सकते हैं ना कि नहीं करना है, सब चैप्टर आपको अच्छे से समझना है, क्योंकि आगे चल करके आपको नॉलेज लेकर के आगे जाना है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.